ओग उमाता नुरों के बोली या के जिन्दगी से महारी हे रे आख्या के माण पाली आजा सुनो हकिकत सारी इस अख्या के माण पाली आजा सुनो हकिकत सारी आख्या के माँ पाली आजा सुनो हकी तक सारी लौ माता नू रोगे बोली के जग की से वारी आख्या के माँ पाली आजा सुनो हकी तक सारी क्या कहें ने सीचल नो कहन लगी तमने दूद पिया अपने बच्चों को पिलाया सारी उमर खेत कमाया अब कसाईयां का हवाले कर दी जब ये कसाई जमना पार लेजे हैं किस तरह का वहार करते हैं पहली नमबर के महादम से अपना धर्ड ब्यान करते किसे क्या कह दिया हिर गवमा तहां पे आ रहा चले हूँ गवमा तहां पे आ रहा चले हाते में काटी जासे काट पिट के गवमा तहां की चरबी छांटी जासे हड़ी न्यारी चरबी रे न्यारी न्यारी पांटी जासे इतना भुंडा हाल देख लोगो छाती पांटी जासे हिंद देश तेरा धर में खत मेरी बिंदेने से नेरा कानमे खतम ही कव माता नुए कुतारी क्या महारी पारिया का सोलो हतिका तसारी कव माता दूरो आपके के कहतिका समारी कमाता कुदो आपके प्लारी ये दूगी सामारी आख्या के वह बाली आख्या पुस्कोवकी का तज्वारी एक कसाई एक गुमाता का मोल लगा के ले जाता है नहीं जातने कितने टूल ना के क्रोस करता है कितनी दूरी दें करता है कितना भुगतान करता है अरे उन तो कुस्तों कमाई होगी कुस्तों मुनाफ़ा होगा कि आपने सोचा है कभी ह हो Economic अपने स्रीर के किसी भी हिसे बाएइड करके कि गुव माता के अंदर 33 कोटी देवता निवास करते हैं सही ये बात है अरे जब 33 कोटी देवता हमारे हिंदु ध्रम में है और किसी ध्रम में अपने सुना है कि 33 कोटी देवता है वो भी गुव माता के अंदर विराजवान है और आप उनकसाईयों के हवाले कर दिया कि तुम्हारी मानों तो चार माँ है वो चार माँ कभी ने कौन सी बताई कैसे के रता दिया धर्ती माहता एक गवू माता धर्म से मा कहलाई भारत माता जन निर माता मता चर बताई बेते आग मा कट जा बेटा क्यों कर कर समाई भारत मा की कैद छुडाई कर कर ने लडाई सुबास बोस्तन फरक कर आरे सुबास बोस परना भरे संकर्यारे रोहू के दे विचारी अध्या क्या महा की पाणी आया एजद की हिल सम्हारी जियो को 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 का ओढत का केंटी जवास बोस से विंती करती है के रे तरने बहर्त माता तो उन अंग्रेजों के चुंगल से आजाद करा दी लेकिन गव माता वो तो अब भी केद के अंदर है हर्याना के जीत जले में छोटा सा गावे जुलाणी जहांके हर फुल जाट हुए थे जुलाणी के जिनों ने अकेले ने आगे चलके काफी गव हते तुड़वाई थे उसको याद करती की रहे हर फुल जाट जुलाणी के कित डूब के मर गय के तरी नीत में फरका गया के पापया का हाथ भीक गया अगर मर क्या हो तो दुबारा फेर जनम ले क्यों क्यों कि हमने तेरी जरूरत है और धनेवाद है ऐसे गोर्सकों को गो भक्तों को जिन्होंने गव साला का निर्मान किया काफी तादाद के इंतर जितने शुरोता है जोवों के नाम से भी जितनी भी शरोता है दान सर्दा समान जिसकी जितनी शर्दा हो दान जरूर करके जाएंगे आएगा तिसने नमर के मादे में से कैसे क्या बता देखा पुल जड्ड जुलाणी के हर फुल जाट जूलाणी के तूं केड़ डूब के मर गया वच्चन बहर थे रक्षा करूंगा वच्चना ते तु भीर गया गौ माता तेरी कटन लाकरी तू क्यू कर धोरे दर गया पापी होगी नीत तेरी के पापी यहां तडर गया पापी होगी नीत तेरी के पापी यहां तडर गया ते मर क्या हो तफेर जनमले ते माता तनु है मुकारी आठ्या के रूप आठ्वाई बढ़िया एचन्द की सभारी पुट्यान है रे पुट्यान है रे पुट्यान है नहीं चाहिए दिल दुखाना किसी का सेदाई ना रहा है सेदाई ना रहेगा जपाना किसी का नहीं चाहिए दिल दुखाना किसी का तो रही ताहिये दिल दुखा राव किसी का कहते प्रेमिश्रोताओं अगर धर्ती से गवु माता नश्ट होगी गवु माता खतम होगी तो सरश्टी का इसरवनास हो जाएगा गीवारे इसान तिरी फितरत एकलास को हाथ लगा के नहता है और गवु जैसे वे जञवान जानौन को मारके खता है क्या तेरी यही फित्रत है अरे भगवान ने खाने को अन दिया है तो कम से कम भगवान ने ये मनुष्य रूपी जोनी तुम्हें दिये तो कम से कम इसका सद्व प्योग कर भगवान का नाम ले कुछ अच्छे करम कर आएगा लास्ट एंड फानिल में कमें ने किसी क्या बता कहते हैं हमारे हिंदु द्रम में एक गव माता को मा का दर्जा दिया जाता है कि क्यों दिया मेरे ते मा का दर्जा आज बात ने कलियर कर जा और कच्रा खाक पेट भर जा हिंदु दूब के मरजा अरे मार बलाट्या देख गात पे तरने दर्द का बेरा पटेगा और आज तरी गव माता कि वो नाड के साही करतेगा किस परकार से लाश्ट एंड फानिल में कैसे के बता दिया अरे मैं मर की हित सारे हिंदु बैसक डूब मर जावें खिंद दर्म बता कि ते रहे गया जब लोग गउने खावें जो मेरे सेचे बेटे से मेरी आके जाने बचावें इसे इसे ये लाल मेरे जावें पल मैं जाने खपावें इसे इसे ये लाल मेरे जावें पल मैं जाने खपावें इरे सत्यवान के सांगी आड़ा सत्यवान के सांगी आड़ा ना पर योदर में की हाड़ी कुँद्गी से बारी कुँद्गी से मारी आख्या के भाब पाड़िया जा शुरू हकीत दिस्तारी